नवश्कार स्वागत है आपका आर्पीडी न्यूज राजस्तान पंचायती दुनिया में भारत संचार निगम लिमिटेड के टावर चालू नहीं करने से ग्रामिनों को नेटवरक की भारी समस्या उध्यपुर्जिले की गोगुंदा तैसील की ग्राम पंचायत चाली के वर्तमान सरपंच गणेश खैर ने गाउं में लगे बी एसनल के टावर को शुरू करने की प्रशासन से अपील किये सरपंच गणेश खैर ने आरपीडी न्यूज परदान संपादक बिर्बल कडवा को जानकारी देते हुए बताया कि ग्राम पंचायत चाली के राजसव गाउं बागदड़ा में करीब एक साल से भारत संचार निगम लिमिटेड बी एसनल का टावर लगा हुआ है लेकिन अभी तक टावर चालू नहीं किया है बागदड़ा में किसी प्रकार का नेटवरक नहीं होने से गाउं के लोगों को इस पहाडियों पर रात में भी किसी प्रकार का काम हो तो दूरभास पर संपरक करने के लिए मोबाइल लेकर पहाडियों पर चड़ना पड़ता है जिससे की बड़े हादसे की चिंता बनी रहती है आज के इंटरनेट के युग में नेटवरक नहीं होने के कारण गरामिनों को भारी समस्या का सामना करना पड़ रहा है गरामिनों की इस गंबीर समस्या का तुरंत संग्यान लेकर पूरव में लगे हुए बी एसनल टावर को तुरंत परभाव से शुरू किया जाए ताकि पीम नरेंद्र मोदी का डीजिटल इंडिया का सपना साकार हो सके और लोगों को इसका लाब मिले साथ ही सरपंच गणेश खैर ने जानकरी देते हुए बताया कि किसी अधिकारी से फोन पर बात करने पर वो बता रही है कि टावर चालू कर दिया गया है और फोरजी फोन में ही नेटवरक आएगा सभी के पास फोरजी फोन है मगर किसी के फोन में टावर नहीं आ रहा है इसलिए इसे जल्द से जल्द चालू किया जाए उद्यापूर गोगुंदा से आर पीडी निूज की खास रिपोर्ट